Hello everyone, welcome back to the channel. तो क्या हाल है आप सभी के? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो गाइज़ बहुत दिन के बाद, मतलब लगभग एक साल के बाद में फिर से यूट्यूब पे मैं वीडियो वगैरह बनाना अब चालू करूँगा और शुरुआत यही वीडियो से है। और आज जो है I I T I S M की वैकेंसीज़ आई हैं कुछ अलग अलग पोस्ट पे, वेरियस पोस्ट पे, और ये जो वैकेंसीज़ हैं आज ही रिलीज़ की गई हैं। आप डेट भी यहाँ पे देख सकते हैं। और क्या वैकेंसीज़ हैं, किस हिसाब से कितनी वैकेंसीज़ है, एग्ज़ाम वगैरह कब होंगे, फॉर्म वगैरह आप कब से अप्लाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन वगैरह कब से शुरू होंगे, स्क्रीनिंग टेस्ट या जिसको आप प्री कह सकते हैं वो, और मेंस यानी जो सीपीटी है, स्किल स्किल टेस्ट है, वो सब क्या होगा, वो सारी डिटेल्स आपको हर एक चीज़ के लिए, हर अलग अलग पोस्ट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, वो इस उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, आगे की अपडेट आपको मिलती रहेगी। एक और चीज़ मैं बता दूँ, इससे पहले हमने I T I S M Dhanbad के लिए ऑलरेडी मॉक टेस्ट करवा चुके हैं हम लोग ने। इसके बाद आई I T Kanpur का जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके लिए भी हमने मॉक टेस्ट अवेलेबल करवाया था और इसके लिए भी हम लोग मॉक टेस्ट अवेलेबल करवाएंगे। लेकिन सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए नहीं, बल्कि जो आपका सीपीटी टेस्ट है उसके लिए भी मॉक हम लोग अवेलेबल करवाने वाले हैं। तो चैनल से जुड़े रहिएगा, सभी अपडेट आपको मिलेगी। ओके गाइस, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं और ये यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक यहाँ पे दी गई है। इस पीडीएफ में आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो पीडीएफ है, मैं व्हाट्सअप ग्रुप एक बना दे रहा हूँ, वो ऑलरेडी ग्रुप एग्जिस्ट करता है, बहुत पुराना ग्रुप है, वहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे लोग हैं, आप लोग उसको ज्वाइन कीजिएगा, वहीं पे सारी चीज़ें डिस्कस कीजिएगा, जो भी पेपर हो, जो भी क्वेश्चंस वगैरह हो या जो भी टॉपिक वगैरह आप वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप पे चाहें तो व्हाट्सएप पे ऐड हो जाएँ और टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक मैं अवेलेबल करवा दूँगा, तो आप वहाँ पे भी मतलब जो भी आपको डाउट वगैरह है आप वहाँ पे इनबॉक्स कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं मुझको। सबसे पहले देखते हैं serial number wise. Serial number one पे जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, टोटल इकतीस पोस्ट है। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से पोस्ट डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। लेवल थ्री की ये पोस्ट है और बहुत सारी डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा, बस दिखा दे रहा हूँ क्या क्या है। जूनियर technician की पोस्ट है, यहाँ पे सीट वगैरह आप देख सकते हैं। यहाँ पे लेवल थ्री की ये सारी पोस्ट है, एल थ्री मतलब लेवल थ्री, यहाँ पे जो आपको सारा दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद में जो जूनियर technician है उसमें physics, mathematics, chemistry, electrical, computer सबके लिए आप देख सकते हैं कोड है, ठीक है। यूआर के लिए वन, एससी के लिए पाँच, पाँच, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए टू, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन। तो ये कोड है और जिसमें है ठीक है, जैसे यूआर के लिए वन, तो यूआर में देखिए फिजिक्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, इलेक्ट्रिकल के लिए जूनियर technician की पोस्ट है ही नहीं, किसमें है, कंप्यूटर में है, तो यहाँ पे वन दिया हुआ है, उस हिसाब से आप ध्यान में रखिएगा। ओके, उसके बाद जूनियर technician मेडिकल के लिए दो सीट है यूआर के लिए, और यहाँ माफ़ कीजिएगा दो सीट है आपका ओबीसी के लिए और एक सीट है आपका यूआर के लिए। मतलब उस हिसाब से आप ध्यान रखिएगा, सिविल मेंटेनेंस का है, इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस का है, अलग अलग, और ये सारे लेवल थ्री की पोस्ट है। ओके, एलिजिबिलिटी कंडीशन आप देख लीजिए, पोस्ट वाइज मैंने तो वो सारी चीज़ें बता दी। जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट है लेवल थ्री की पोस्ट है, एज क्राइटेरिया आप देख सकते हैं तीस साल, और बैचलर डिग्री होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, पचपन परसेंट आपका उसमें आना चाहिए, मतलब उसमें पचपन परसेंट से पास आउट आप होना चाहिए। प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, मतलब सीपीटी का एक टेस्ट होता है, मैं आपको बता दूंगा कैसे होता है नहीं होता है, और कैसे पेपर आता है उसमें, वो भी उसमें भी आपको हेल्प करूंगा। और पच्चीस से लेके बीस के आसपास में, सॉरी हैविंग टाइम स्पीड 25, इंग्लिश में आपको 25 वर्ड पर मिनट और हिंदी के लिए यहाँ पे 20 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड होना चाहिए टाइपिंग का। ओके, और the requirement of typing mention in the recruitment rules will not apply in the case of physically handicapped. यहाँ पे जो फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए जो सारी चीज़ें हैं उसके रिगार्डिंग कुछ नोट इन्फॉर्मेशन वगैरह दी गई है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो जूनियर technician है, जूनियर technician वो भी लेवल थ्री की पोस्ट है, उसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं diploma in relevant engineering discipline three year duration, तीन साल का जो डिप्लोमा होता है वो पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। पॉलीटेक्निक से भी डिप्लोमा होता है तो वहाँ से भी कर सकते हैं, या फिर आपका बीएससी होना चाहिए पचपन परसेंट मार्क्स के साथ में किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। ओके, इसके अलावा या फिर आपका आईटीआई है, एनसीवीटी से अगर आपने आईटीआई किया है और कोई अच्छा ट्रेड है आपका, इलेक्ट्रिकल हो या मैकेनिकल हो, उस हिसाब से देखिएगा पोस्ट मैंने ऊपर बताया है, देख लीजिएगा। और रिलेवेंट एक्सपीरियंस यहाँ पे यही बात है कि आईटीआई है तो बोल तो दिया है, बट रिलेवेंट एक्सपीरियंस पाँच साल का मांग दिया है यहाँ पे। ओके, तो ये मैक्सिमम मेरे हिसाब से यहाँ पे कुछ ये तो नहीं बोला गया है कि मतलब ये गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड कोई ऐसा मतलब बॉडी होना चाहिए जिससे आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए या प्राइवेट होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं बोला है, बस पाँच साल का एक्सपीरियंस बोला है। ओके, और डिज़ायरेबल में देखिए, डिज़ायरेबल मतलब जो आप दे सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। Experience in handling sophisticated laboratory equipments, तो ये आप अगर आपके पास है इसके रिगार्डिंग कुछ, अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इंस्टीट्यूशन से अगर आपने लेबोरेटरी साइंस में कुछ किया है तो आप दे सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। और ट्रेड वगैरह का यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है नहीं है, कितना मार्क्स मांगा गया है। ओके, ये नोटिस मैं आपको ग्रुप में डाल दूंगा, ग्रुप व्हाट्सअप ग्रुप का मैं लिंक पिन कर दूंगा, मतलब जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आप देख सकते हैं। और टेलीग्राम का भी ग्रुप दे दूंगा, वहाँ पे भी आप लोग अपना जो भी डिस्कस वगैरह करना हो कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं गाइस।
और इसके अलावा यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन है जो अप्लीकेंट्स हैं, मतलब जो अप्लाई करने वाले हैं उनके लिए जनरल अप्लीकेंट्स हैं, ठीक है। और वही सारी चीज़ें हैं, क्या एज लिमिट है नहीं है, O B C S non creamy layer में एस सी एस टी को कितना छूट मिलेगा एज में, वही सारी चीज़ें हैं। ओके, तो ये पूरा पीडीएफ आप लोग एक बार रीड ज़रूर कीजिएगा। और अभी जो है रिक्रूटमेंट अभी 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 इसका नोटिस आया है और इसका फॉर्म फिलअप जो है आप मान के चलिए जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगा। एग्ज़ाम को तो अभी नहीं बताया जा सकता, बट इससे पहले भी iitism ने एग्ज़ाम लिए हैं और उसका भी पेपर है ऑलरेडी मेरे पास, तो वो सब भी मैं शेयर करूँगा आपसे। धीरे धीरे सारी चीज़ें होंगी और मॉडल पेपर भी जो है वो ऑलरेडी रेडी है सारा, तो आप लोग अगर बोलेंगे तो उसको एज अ पीडीएफ मतलब कंपाइल करके अगर आपको चाहिए तो उसके लिए मैं अलग वीडियो डालूँगा, कैसे आपको मिलेगा, कैसे आप परचेज़ कर सकते हैं। बाद बाकी कोई भी डाउट हो तो वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और पीवाईपी जितने जूनियर असिस्टेंट के पेपर हुए हैं वो मैं अवेलेबल करवा दूंगा आपको, तो चैनल पे बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।